नमस्कार छात्रों, Desirepoint के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं एसके सर आप सभी का हिंदी विषय में स्वागत करता हूं, जिसमें हम सभी पढ़ेंगे रसखान द्वारा रचित सवैये। रसखान द्वारा रचित सवैये का पहला पद देखिए। मानुष हो तो वही रसखान बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो चरो नित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरि को जो धरो कर छत्र पुरंदर धारन, जो खग हो तो बसेर करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। तो कह रहे हैं कि इस पद में रसखान जी अपनो अपनी मनोभावना व्यक्त करते हुए कहते हैं कि हे प्रभु, यदि मैं मनुष्य योनि में जन्म लूं या यदि मैं मनुष्य बनूं तो वही रसखान और करें कहाँ बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, तो हमारा निवास स्थान ब्रज गोकुल के गांव में हो। और करें जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, हे प्रभु यदि मैं पशु बनूं तो उस पर उसमें हमारा बस कहाँ चलेगा। कह रहे हैं कि चरो नित नंद की धेनु मझारन, लेकिन फिर भी हमारी इच्छा यह है, मझारन मीन्स होता है मध्य में, हमारी इच्छा यह है कि मैं हमेशा नंद बाबा की गायों के बीच में चरूं। और कह रहे हैं कि पाहन हो तो वही गिरि को, हे प्रभु यदि मैं पत्थर बनूं तो मैं वही गिरिराज का पत्थर बनूं जिसको धरो कर छत्र पुरंदर धारण, पुरंदर अर्थात श्री कृष्ण। कह रहे हैं कि जिसको श्री कृष्ण ने अपनी उंगली पर धारण किया था और छाता जिसे जिससे कि ब्रज के लोगों की एक छाता की भांति बना करके रक्षा की थी। कह रहे हैं कि जो धर्यो कर, जिसको अपने हाथों में धारण किया, छत्र एक छाते की भांति पुरंदर अर्थात श्री कृष्ण ने धारण किया था। और कह रहे हैं कि जो खगहो तो बसेर करो, रसखान जी कहते हैं यदि मैं पक्षी बनूं तो हमारी इच्छा यह है, हमारी अभिलाषा यह है कि मैं बसेरा करूं, हमारा निवास स्थान वहां हो। कह रहे हैं कि मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन, कालिंदी माने होता है यमुना, मैं यमुना के किनारे मिल करके अर्थात सभी पक्षियों के बीच में यमुना जी के किनारे कदम्ब के वृक्षों पर, कदम की डालों पर मैं निवास करूं। फिर से देखिए, कह रहे हैं कि हे प्रभु यदि मैं मनुष्य बनूं तो वही रसखान अर्थात हमारा जन्म जो है ब्रज के गांव के, ब्रज के गांव में हो। और कह रहे हैं जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, हे प्रभु यदि मैं जन्म लूं पशु योनि में तो हमारा बस उस पर कहा। लेकिन हमारी फिर भी यह अभिलाषा है कि मैं हमेशा नंद बाबा के गायों के बीच में चरूं और यदि मैं पत्थर बनूं तो वही गिरिराज का पत्थर बनूं, जिसको कन्हैया ने अपने उंगली पर धारण करके छाते की भांति ब्रज के लोगों की रक्षा की थी। और कह रहे हैं कि यदि मैं पक्षी बनूं तो हमारी अभिलाषा यह है कि मैं यमुना जी के किनारे कदम्ब की डार पर जो है सब पक्षियों के साथ मिल करके रहूँ। तो दूसरा पद देखिए। आज गई हुती भोर ही हो रस खान रही वही नंद की भो नहीं। वाको जियो जुग लाख करो जसोमति को सुख जात कहो नहीं। तेल लगाए लगाए के अंजन भोह बनाए बनाए ढिढो नहीं। दारी हमें निहार निहारत वारत जो चुच कारत छो नहीं। तो देखिए इस पद में जो है, ये उस समय का वर्णन है जब एक गोपी जो है सुबह सुबह जो है वह ब्रज के गाँव में, ब्रज के नंद जी के घर में गई और वहाँ पर जब उसने देखा तो क्या देखा? उसी का वर्णन कन्हैया को देख करके उस, उनकी बाल लीलाओं का वर्णन करते हुए कहती है कि हे सखी, आज गई होती भोर ही हूँ। हे सखी, मैं आज प्रातः ही नंद बाबा के रसखान वही नंद के भो नहीं मैं नंद बाबा जी के घर गई। और क्या करें कि वाक को जियो जुग लाख करोड़, करें कि वहाँ पर जब मैं गई तो मैंने जो देखा, कह रहे कि वह नंद जी का लाल लाखों करोड़ों वर्षों तक जीवित रहे। जसुमत को सुख जात कहो नहीं, और यशोदा तो इतनी प्रसन्न है, इतनी प्रसन्न है उस बालक को पा करके, उसके प्रेम में कि उनके सुख की प्रशंसा नहीं की जा सकती है। और क्या कह रहे हैं कि माता यशोदा उस बच्चे को जो है तेल लगाए लगाए के अंजन, उसे तेल लगा करके, अंजन माने होता है काजल, उसे काजल लगा करके, भौहें बना करके उसकी और बनाए ढिढोरन। ढिढोरन माने होता है नज़र का टीका, जो कि बगल में सर के नीचे थोड़ा सा लगाते हैं माताएँ। तो वही कह रहे हैं कि माता यशोदा उस बच्चे को तेल लगाती हैं, उसे काजल लगाती हैं, उसकी भौहों को बनाती हैं, तथा उसे काजल नज़र का टीका भी लगाती हैं। और इतना ही नहीं, कह रहे हैं कि यशोदा माता डारी हमेलनी। हमेलनी अर्थात जो है, हमेलन का मतलब होता है गले का आभूषण या कंठहार, गले लगाना। तो वही कह रहे हैं कि माता यशोदा अपने लाल के गले में अपना गला डाल करके उसे बड़े प्रेम से जो है देखती हैं और वारत यो चुचकारत छो नहीं और उन्हें उस पर जो है अपना सब कुछ न्यौछावर करती हैं, उसकी बलाएँ उतारती हैं और इस प्रकार से उसे चुचकारती हैं, इस प्रकार से उसे लाड़ करती हैं कि जैसे कोई गाय अपने बच्चे को प्रेम करती है। तो फिर से देखिए, कह रहे हैं कि एक गोपी जो है दूसरी गोपी से कहती है कि हे सखी, आज मैं जो है प्रातः ही जो है रसखान बाबा जी के ओ, आज मैं नंद बाबा जी के घर प्रातः ही गई और वहां जो मैंने देखा वह नंद जी का लाला, वह लाखों करोड़ों वर्ष जिए और उस बालक को देख करके पा करके उसके प्रेम में माता यशोदा इतनी प्रसन्न है कि उनकी प्रसन्नता व्यक्त नहीं की जा सकती है, उसकी प्रशंसा नहीं की जा सकती है। और माता यशोदा उस बालक को तेल लगाती हैं और उसके काजल लगाती हैं और उसकी भौहों को बनाती हैं तथा उसे नजर का टीका भी लगाती हैं और उसके गले में अपना गला डाल करके उसे खूब प्रेम से निहार करके जो है अपना उस पर सब कुछ वारती हैं, उसकी बलाएं उतारती हैं। और इस प्रकार से जैसे कोई गाय अपने बछड़े को प्रेम करता है वैसे ही उस बालक से माता यशोदा प्रेम करती हैं। अब तीसरा पद देखिए। धूरी भरे अति शोभित श्याम जू, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी। खेलत खात फिरे अंगना पग पैजनी बाजत पीर कछोटी। वाछ बिको रस खान बिलोकत वारत काम कला निज कोटि। काग के भाग बड़े सजनी हरि हाथ सुले गयो माखन रोटी। कह रहे कि भूरी भये अति धूरी भरे अति शोभित श्यामजू। एक गोपी जो है दूसरी गोपी से कहती है कि हे सखी, कन्हैया धूर से सने हुए, धूरी भरे, धूर से सने हुए, एकदम धूल लगे हुए, कि अति शोभित श्यामजू। कन्हैया जब धूल कन्हैया को लगी रहती है, कन्हैया धूल से जो सजे होते हैं तो बड़े ही सुंदर लगते हैं। और क्या करें, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी, और वैसी ही जो है उनके सिर पर बधी उनकी चोटी है उतनी ही सुंदर। और कह रहे हैं, कह रहे हैं कि खेलत खात फिरे अंगना, वे खेलते खाते अपने आंगन में, नंद जी के आंगन में जो है खेलते खाते खेलते खाते घूम रहे हैं। और पग पैजनी बाजती, और उनके पैरों में जो पायल है वह बज रही है। और कह रहे हैं कि पीर कचोटी, पीरी माने पीला और कचोटी माने कच्छा, और उन्होंने पीला पीला कच्छा पहन रखा है। कहने वाह छवि को रस खान बिलोकती, कहने श्री कृष्ण की सुंदरता को देख करके रसखान जी कहते हैं कि वारत काम कला निजी कोटि, काम अर्थात कामदेव, कह रहे हैं कि इस दृश्य को, की सुंदरता को देख करके कामदेव अपनी करोड़ों कलाओं की संपदा को जो है न्यौछावर कर देते हैं और कह रहे हैं कि काग के भाग बड़े सजनी, हे सखी, उस कौवे के भाग्य की कितनी सराहना की जाए जो कौवा जो है भगवान श्री कृष्ण के हाथ से माखन रोटी लगाकर, जो लगी माखन रोटी थी, छीन करके ले गया। फिर से देखिए, एक गोपी दूसरी गोपी से कहती है श्री कृष्ण के बचपन के वर्णन करते हुए कि श्री कृष्ण जो है धूर से जो है सने हुए, धूर से भरे हुए बहुत ही सुशोभित हो रहे हैं और उतनी ही सुंदर उनकी, उनके सिर पर बधी चोटी है और वे अपने आंगन में खाते खेलते घूम रहे हैं और जो है उनके पैरों में जो पायल है वह बज रही है और जो उन्होंने पीला पीला कच्छा पहना है और इस छवि को देख करके जो है कामदेव अपनी करोड़ों कलाओं की संपदा को वार देते हैं और कहती हैं, हे सखी, उस कौवे के भाग्य की कितनी सराहना की जाए जो कौवा भगवान के हाथ से माखन रोटी, मक्खन लगी हुई रोटी को लेकर गया। अब चौथा पद देखिए। जा दिन ते वह नंद कुछ होराया, बन धेनु चराय गयो है। मोहन तान ही गोधन गावत बेनु बजाय रिझाय गयो है। वा दिन सो कछु टोन सुकय रस खान ही में समाय गयो है। कौन काहो की कान करे सिंगरो ब्रज वीर बिकाय गए हैं। तो देखिए करें कि जा दिन से वह नंद कुछ हो रहा। गोपियां कहती हैं कि हे सखी, जिस दिन से नंद का वह लाडला बालक इस वन में आकर के गाय को चरा करके गया है, और क्या करें मोहनी ताननी गोधन गावत, और गाय चराते हुए जो अपनी मोहनी तान मोहित कर लेने वाली जो बांसुरी की तान जो है सुना करके गया है कि बेनु बजाए रिझाए गए हो। बेनु माने बंसी, और बंसी बजा करके जो है वह हमें प्रसन्न करके गया है। रिझाना अर्थात प्रसन्न करना, रिझा करके गया है। उस दिन से ऐसा लगता है वा दिन सो कछु न सुखे। उस दिन से ऐसा लगता है कि हे सखी, जैसे कोई जो है जादू सा करके हमारे मन में प्रवेश कर गया है और रसखान ही में सयाए गए हो। कि उसी दिन से ऐसा लगता है कि कोई टोना करके, जादू करके हमारे हृदय में समा गया है। और कौन काहू की कहानी करे, अब कोई भी जो है किसी का कहा नहीं मानती है। कोई भी गोपी किसी का कहा नहीं मांगती है। और कह रहे हैं कि सिंगरो ब्रज वीर बिकाए गए हों। सारे ऐसा लगता है कि सारे ब्रज के वीर जो है उस कन्हैया के प्रेम में बिक गए हैं, उस हाथों, कन्हैया के हाथों में बिक गए हैं। तो देखिए कह रही कि हे सखी, जिस दिन से वह नंद का लाडला बालक, लाडला कृष्ण जो है यहाँ पर आकर के अपनी बांसुरी को बजा करके गया है और गाय चरा करके गया है और अपनी मोहित कर लेने वाली बांसुरी बजा करके जो है गाय चराते हुए सुना करके गया है, हमको प्रसन्न करके गया है। उस दिन से ऐसा लगता है कि जैसे कोई टोना करके, जादू करके हमारे हृदय में समा गया है। और अब कोई किसी का कहा नहीं करता है। अब तो ऐसा लगता है कि सारे ब्रज के वीर उस कन्हैया के हाथों में बिक गए हैं। अब पांचवा पद देखिए। कान भय बस बासुरी के, अब कौन सखी हमको चाहिए, निस्धौस रहे संग साथ लगी यह सौतन तापन क्यों सही है। निज मोह लियो मनमोहन को, रस खान सदा हमको दई है। मिलियाओ सब सखी भाग चले, अब तो ब्रज में बांसुरी रही हैं। कह रहे हैं कि कान भय बस बांसुरी के। सखियां गोपियां जो है ब्रज की बालाएं आपस में बात करते हुए कहती हैं कि हे सखी, अब तो जो है ब्रज में सिर्फ बांसुरी ही रहेगी, अब कौन सखी हमको चाहिए, अब हमें कौन चाहेगा। इसलिए कह रहे हैं क्यों करें निस्धौस। निस्धौस का मतलब होता है दिन रात। कह रहे हैं कि दिन रात रहे संग लाग साथ लगी। कह रहे हैं वह बांसुरी तो हमेशा कन्हैया के साथ दिन रात लगी रहती है। यह सौतन तापन क्यों सही है, यह सौत का जो ताप है यह अब कैसे सहा जाएगा। कह रहे हैं कि यह गोपियां कह रही हैं कि मैं इस सौत के ताप को क्यों सहूं। कह रहे हैं कि जिन मोह लियो मनमोहन को, जिस बांसुरी ने जो है मनमोहन श्री कृष्ण को मोह लिया है, वह हमेशा कह रहे हैं कि रसखान सदा हमको नहीं हो। गोपियां कहती हैं कि वह हमेशा हमें जलाती रहेगी। मिलियाओ सबे सखी भाग चले, इसलिए आओ हे सखी हम सब मिल करके ब्रज छोड़ करके भाग चलें, अब तो ब्रज में सिर्फ बांसुरी ही रहेगी। तो देखिए कह रहे हैं कि एक सखी कहती है कि हे सखी, अब हमें यहाँ पर कौन पूछेगा।
अब तो यह सौत बांसुरी ही दिन रात कन्हैया के साथ लगी रहती है, इसलिए अब यहाँ से भाग चलें, क्योंकि इस सौतन के कष्ट को हम नहीं सहेंगे। जिस बांसुरी ने मन मोहन कन्हैया को हर लिया है, अपने वश में कर लिया है, वह हमेशा, वह मुरली हमेशा हमें जलाती रहेगी। इसलिए हे सखी, आओ हम सब मिल करके भाग चलें। अब तो सिर्फ ब्रज में बांसुरी ही रहेगी। अंतिम पद है, मोर पखा सिर ऊपर रखी हो, गुंज की माल गरे पहिरोगी, ओढ़ी पीताम्बर लय लुकटी बन धेन ग्वार, बन गोधन ग्वारन संग फिरोंगी, भावत ओहि मेरो रस खान सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधरान धरूंगी। इस पद में जो है रसखान जी जो है उस दृश्य का वर्णन कर रहे हैं जहां पर गोपियां आपस में एक गोपी को तैयार करती हैं कि और गोपी को कृष्ण बनाती हैं और कहती हैं कि देखो वह गोपी जो कृष्ण बनती है वो क्या कहती है, कि मोर पखा सिर ऊपर रही हूँ, कह मोर के पंख से सुशोभित जो मुकुट है, हे सखी मैं उसे अपने ऊपर अपने सर पर धारण कर लूंगी और गुंज की माल गले पहनूंगी और गुंजों की माला मैं अपने गले में धारण कर लूंगी। और कह ओढ़ी पीताम्बर ले लकुटी, कह रहे हैं कि मैं पीताम्बर को धारण कर लूंगी, ओढ़ लूंगी और, और लकुटी लेकर के मैं वन में गायों को चराने ग्वालों के साथ जाऊंगी। कह रहे हैं कि भाव तो ही मेरो रस खानी, ये सब मुझे अच्छा लगता है, ये सब मैं करूंगी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, ये सब मैं हे सखी तुम्हारे कहने पर ये सारे नाटक करूंगी। लेकिन कन्हैया मुरली मुरलीधर की, लेकिन हे सखी जो कन्हैया की मुरली है, मुरलीधर अर्थात कन्हैया, जो कन्हैया की मुरली है, जिस कन्हैया ने जिस मुरली को अपने अधराधर, अधरान अर्थात ओठों पर, कह रहे हैं जिसे अपने ओठों पर लगाया था, मैं उस मुरली को अपने ओठों से नहीं लगाऊंगी। फिर से देखिए, कह रहे हैं कि हे सखी मैं मोर के पंख को अपने से सुशोभित मुकुट को अपने सिर पर धारण कर लूंगी, गुंजों की माला मैं अपने गले में पहन लूंगी और मैं पीताम्बरी धारण कर लूंगी, ओढ़ लूंगी और लकुटी लेकर के मैं वन में ग्वाल बालों के संग गायों को चराऊंगी और जो तुम्हें अच्छा लगता है मैं वो सब नाटक तुम्हारे कहने पर करूंगी। लेकिन हे सखी जो कन्हैया की मुरली है, उस मुरली, जिस मुरली को कन्हैया ने अपने ओठों पर लगाया है, उस मुरली को मैं अपने ओठों पर नहीं लगाऊंगी।